मैं अपने फेस पे टोनर लगा रही हूँ और मैं यहाँ पे अल्प्स गुडनेस का रोज़ टोनर लगा रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे सीरम लगाऊँगी अपने फेस पे और सीरम के लिए मैंने गुड वाइब्स का रोज़ हिप सीरम लिया है और इसे अपने पूरे फेस पे अच्छी तरीके से लगा लेंगे। ये सीरम बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत पसंद है, आपकी स्किन को बहुत सॉफ्ट कर देता है। और उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाएंगे हम। यहाँ पे मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने बायोटिक का मॉइस्चराइज़र लिया है और उसे अपने फेस पे अच्छी तरीके से लगा ली हूँ। नेक्स्ट मैं लगाई हूँ यहाँ पे प्राइमर। तो प्राइमर के लिए मैं एन वाई बे का प्राइमर लगाई हूँ, जो हर टाइम मैं लगाती हूँ हर वीडियो में। सो मेकअप करने से पहले स्किन केयर करना बहुत ज़रूरी है और स्किन केयर से आपका मेकअप बहुत अच्छा दिखता है। उसके बाद मैंने अपने आईब्रो को फिल किया है। सो आईब्रो को फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है स्विस ब्यूटी का आईब्रो पेंसिल और मेरा शेड है ब्राउन और इससे मैं अपने आईब्रो को फिल कर लूँगी। और मैं हैवी आईब्रो को नहीं फिल कर रही हूँ, बहुत लाइट जैसे नॉर्मल मेरा आईब्रो है उसी को नेचुरली मैंने फिल किया है। उसके बाद हम कंसीलर लगाएंगे। तो कंसीलर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एन वाई बे का कंसीलर और सारे प्रोडक्ट्स का डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप ज़रूर चेक कर लें। और प्लीज़ आप वीडियो देखते देखते मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद बेल आइकन होगा उसे भी क्लिक कीजिएगा ताकि कोई वीडियो मिस ना हो गाइस। तो मैंने अंडर आई पे भी कंसीलर लगा लिया है और उसे भी ब्लेंड कर लूँगी। सो मैं फाउंडेशन से पहले हमेशा कंसीलर लगाती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है फाउंडेशन और कंसीलर कंसीलर दोनों मैच हो जाता है एक ही साथ, तो मुझे ज़्यादा हाईलाइट नहीं करता है कंसीलर। सो इसीलिए मैं पहले कंसीलर लगाती हूँ। सो उसके बाद मैंने फाउंडेशन लगा लिया है और मैं यहाँ पे मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन लगाई हूँ, जो इकलौता फाउंडेशन है मेरे पास जो अच्छा कवरेज देता है और इसे भी मैंने ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के बाद हम इसे सेट कर लेंगे। तो सेट करने के लिए मैं यहाँ पे लैक्मे का रोज़ पाउडर का यूज़ की हूँ और ये बहुत अच्छा as a loose powder work करता है।
इसको सेट करने के बाद हम आई मेकअप करेंगे। तो आई मेकअप के लिए सबसे पहले मैं एक ब्राउन शेड लेके अपने आई लीड पे एज अ ट्रांजिशन शेड अपने ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। और मैं यहाँ पे बहुत सिंपल सा आई मेकअप लुक क्रिएट की हूँ क्योंकि मुझे हैवी मेकअप नहीं चाहिए, मुझे बहुत सिंपल सा मेकअप लुक क्रिएट करना है। और इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड करने के बाद मैं सेम पैलेट से एक डार्क ब्राउन शेड लूँगी और इसे अपने lower lash sorry upper lash line के पास से लगाना शुरू कर दूँगी एक पेंसिल ब्रश के हेल्प से। और इसे मुझे एक स्मोकी आई इफ़ेक्ट देना है, ब्राउन स्मोकी आई इफ़ेक्ट देना है, सो इसी के लिए। और सेम हम दोनों आई पे कर लेंगे। उसके बाद हम फिर से ब्लेंडिंग ब्रश के हेल्प से उसे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे ताकि कोई हार्श एचेस ना रह जाए और हमारा आई मेकअप बहुत अच्छा दिखे। और इसके बाद मैं लगाऊंगी आईलाइनर। सो आईलाइनर स्किप भी कर सकते हैं आप, बट मैं आईलाइनर लगाऊंगी। उससे पहले मैं सेम आई शैडो को लेके अपने लोअर लेस लाइन पे लगाऊंगी।
जो मैंने आई लिड पे अपने लगाया है एज अ ट्रांजेशन शेड, वही वाला आई शेडो लेके मैं अपने लोअर लेस लाइन पे लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे एन वाई बे का आईलाइनर लगाया है। सो आईलाइनर लगाना मुझे काफ़ी पसंद है और आईलाइनर लगाने से थोड़ा अलग ही लुक आता है, तो इसीलिए मुझे आईलाइनर लगाना काफ़ी पसंद है। उसके बाद मैंने लगाया है एन वाई बे का पेंसिल वाला जो काजल आता है वो, क्योंकि मेरे पास आ, मेरा वो वाला काजल नहीं मिल रहा था, पता नहीं क्यों। उसके बाद मैंने ब्लश लगाया है, है मार्क्स का ब्लश, और इसमें से मैंने न्यूड कलर का जो शेड है उसे पिक किया है और उसे लगाया है, और अपने नोज़ पे भी थोड़ा सा मैंने लगा लिया है। और मैं हाइलाइटर नहीं लगा रही हूँ, तो मैंने बस अपने आई के कॉर्नर पे हाइलाइटर लगाया है, जस्ट थोड़ा सा आ, मुझे हाइलाइटर नहीं लगाना है। उसके बाद हम लगाएंगे मस्करा। मस्करा लगाने से पहले मैं लगाऊंगी करूँगी अपने आईलैशेस को कर्ल, आईलैशेस कर्लर के हेल्प से। उसके बाद हम लगाएंगे मस्करा। तो मस्करा के लिए मैंने यहाँ पे मेबलिन का मस्करा लिया है और मैं यहाँ पे अपने आ, मैं यहाँ पे लेसेस नहीं लगा रही हूँ, फॉल्स लेसेस नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि मुझे फॉल्स लेसेस लगाना पसंद नहीं है उतना। उसके बाद हम लगाएंगे लिपस्टिक। तो लिपस्टिक के लिए मैंने हुड्डा ब्यूटी का लिपस्टिक लिया है और मेरे आई से आई मेकअप से ही हमारा लिपस्टिक भी मैच है और ये एज अ आई शैडो भी यूज़ कर सकते हैं और एज अ इसे लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हैं और इसे मैंने फ़्लिपकार्ट से परचेज़ किया था। इसके बाद हम अपने मेकअप को सेट कर लेंगे मेकअप सेटिंग स्प्रे से। तो मैंने अपने ब्यूटी ब्लेंडर पे स्प्रे कर लिया है एन वाई बे का मेकअप सेटिंग स्प्रे, क्योंकि वो पुछ पुछ मारता है। उसके बाद हमारा फाइनल लुक आएगा गाइस।
胸の奥まで一人にしないで悪いところすべて直す。